पूरे देश में जारी लव जिहाद की बहस के बीच छत्तीसगढ़ के जशपुर ज़िले में भी लव जिहाद का एक मामला सामने आया है। यहाँ एक युवती ने मुस्लिम धर्म के युवक से पहले दोस्ती की, फिर दोस्ती मोहब्बत में तब्दील हो गई। प्रेमी युगल ने शादी भी कर ली। साल 2021 में भी युवती कहीं चली गई थी। गुमशुदगी की रिपोर्ट परिवार ने सिटी कोतवाली थाने में दर्ज कराई थी। उस वक्त धारा 363 के तहत मामला दर्ज हुआ था। दूसरे दिन युवती को बरामद कर उसे माता-पिता के सुपुर्द किया गया था। वहीं 6 नवंबर 2022 को एक बार फिर युवती शहबाज अंसारी नाम के युवक के साथ गई, जिसकी शिकायत एक बार फिर माता-पिता ने कोतवाली में दर्ज कराई। इसके बाद पुलिस ने फिर से उसे युवक के पास से बरामद किया और उसकी काउंसलिंग कराई गई, मगर युवती नहीं मानी। उसने शहबाज अंसारी के साथ अपनी मर्जी से जाने की बात कही। इसके बाद पुलिस ने युवती को फिर से लड़के के सुपुर्द कर दिया। इस मामले में गर्माहट तब आई जब युवती का एक शपथ पत्र सामने आया, जिसमें उसने खुद की मर्जी से अपना हिंदू धर्म त्याग कर मुस्लिम धर्म को अपनाया। लव जिहाद का आरोप लगाकर परिजनों और सैकड़ों लोगों ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय का घेराव कर दिया। इतना ही नहीं, इस बवाल के दौरान सभी लोग ऑफिस के बाहर धरने में बैठ गए। दरअसल जिला मुख्यालय जशपुर की एक युवती के घर से लापता होने के बाद परिजनों ने पुलिस में इसकी शिकायत की थी। बाद में पुलिस ने उसे एक धर्म विशेष युवक के घर से बरामद किया और एक सखी वन स्टॉप केंद्र में रखने की व्यवस्था की। लव जिहाद वाले इस मामले में परिजनों ने युवती को अपने साथ ले जाने की मांग की, जिस पर पुलिस ने युवती की काउंसलिंग की, लेकिन काउंसलिंग में मामला पलट गया। युवती ने परिजनों के साथ जाने से साफ इनकार कर दिया और फिर जमकर बवाल हुआ। समुदाय के लोगों से भीड़ की नोकझोंक भी हुई, लेकिन पुलिस और प्रशासन की समझाइश के बाद मामला शांत हो गया। युवती के परिजनों ने यह दावा किया है कि युवती मानसिक रूप से बीमार है और लंबे समय से उसका इलाज जारी है। इधर परिजनों ने भी आशंका जताई है कि कमजोर मानसिक स्थिति का फायदा उठाकर युवती से शपथ पत्र में साइन कराया गया है। इतना ही नहीं, जान से मारने और धर्म परिवर्तन के मामले में तत्काल कार्रवाई नहीं होने की सूरत में आंदोलनकारियों ने हिंदूवादी संगठनों के साथ मिलकर प्रदेशव्यापी आंदोलन की चेतावनी भी आगे दी है। आप इस पूरी घटना को किस नजरिए से देखते हैं? क्या वाकई छत्तीसगढ़ में लव जिहाद जैसा कोई कृत्य किया गया है, या फिर ये एक सामान्य लव स्टोरी है जिसे विवाद का रूप दिया जा रहा है? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। बने रहिए Fourth Eye News के साथ। नमस्कार।